So hey guys welcome back to another video. तो दोस्तों जैसे कि आप सभी जानते हो कि रिसेंटली एक से डेढ़ महीने पहले इन्फिनिक्स ने अपने Zero सीरीज में दो नए स्मार्टफोन को ग्लोबल मार्केट में लॉन्च किया था, जिसमें एक है Infinix Zero 20 और दूसरा था Infinix Zero Ultra। दोस्तों स्मार्टफोन के बारे में हमने पहले भी बात की हुई है, लेकिन यहाँ पर जो Infinix Zero Ultra है उसकी officially India launch date confirm हो चुकी है। तो आज इस वाली वीडियो के अंदर बात करेंगे इसी स्मार्टफोन की सारी स्पेसिफिकेशन के बारे में, इसके अंदर कितने वाट का चार्जर है, कितने मेगापिक्सल का कैमरा है, साथ ही में ये वाला स्मार्टफोन इंडिया में कब तक और किस प्राइस में देखने को मिलेगा।
और दोस्तों चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि ऐसे ही टेक वीडियो हम आपको फ्यूचर में दे सके।
तो अगर सबसे पहले बात करते हैं इसके डिस्प्ले के बारे में, तो यहाँ पर आपको 10 बीट वाली एक सुपर एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलेगी, जो कि F H D plus resolution और H D R ten plus के साथ आएगा, जहाँ पर डिस्प्ले का साइज 6.8 इंचेस का होगा, जिसके साथ मिलने वाला है 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट और 360 हर्ट्ज का टच सैंपलिंग रेट का सपोर्ट। और ये एक कर्व डिस्प्ले होगी जो कि इस फोन का मेन हाईलाइट होने वाला है, जिसमें आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर देखने को मिल जाएगा। तो ओवरऑल डिस्प्ले वाइज काफी कमाल का स्मार्टफोन होने वाला है। और वहीं फ्रंट साइड में एक सिंगल पंच होल जो कि टॉप सेंटर में होगा, जिसके अंदर 32 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिलेगा। चलिए और बात करते हैं इसके कैमरे के बारे में, तो इसके रियर साइड में आपको ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा, जिसका मेन कैमरा 200 मेगापिक्सल का होगा। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर 200 मेगापिक्सल का कैमरा मिलेगा विथ OIS के साथ, प्लस 13 मेगापिक्सल का ultra wide angle lens and 2 megapixel का मैक्रो सेंसर मिलने वाला है। तो यहाँ पर कैमरा सेटअप काफी इंटरेस्टिंग रहेगा। तो अब बात करते हैं इस फोन के परफॉर्मेंस के बारे में, तो इसमें आपको मिलने वाला है मीडियाटेक की तरफ से डायमेंसिटी 920 का पावरफुल 5G चिपसेट। ये जो चिपसेट है वो अपने आप में ही काफी अच्छा प्रोसेसर और काफी कमाल की परफॉर्मेंस दे देगा, जो कि मीडियाटेक का एक स्टेबल प्रोसेसर है। एंड रैम स्टोरेज यहाँ पर आपको eight one twenty eight and eight two fifty six GB तक का रैम और स्टोरेज वेरिएंट देखने को मिलेगा। L P D D R five RAM और स्टोरेज टाइप के लिए U F S three point one का सपोर्ट मिलने वाला है। एंड ये out of the box Android twelve के साथ एक्स ओ एस ट्वेल्व पर रन करेगा। और इस डिवाइस में आपका गेमिंग एक्सपीरियंस काफी अच्छा रहेगा, तो नो डाउट परफॉर्मेंस वाइज काफी तगड़ा स्मार्टफोन होने वाला है। तो अब बात करते हैं इसके लुक और डिजाइन की, तो यहाँ पर आपको कुछ इस तरह का डिजाइन और लुक देखने को मिलेगा, जहाँ पर पीछे की साइड ग्लास पैक दिया गया है और टॉप लेफ्ट कॉर्नर में कैमरा मॉड्यूल, जिसके अंदर आपको ट्रिपल कैमरा देखने को मिलता है और फ्रंट में आपको एक पंच होल वाली एक कर्व डिस्प्ले देखने को मिल जाती है। एंड स्मार्टफोन देखने में काफी ज्यादा प्रीमियम लगता है। इसके अलावा इसमें आपको type C port and stereo speaker का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। बाकी बैटरी और चार्जिंग की बात करते हैं तो इसके अंदर चार हज़ार पाँच सौ एम एच की बैटरी देखने को मिलेगी और इसको चार्ज करने के लिए 180 वाट के फास्ट चार्जर का सपोर्ट मिलने वाला है। तो यहाँ पर स्मार्टफोन काफ़ी फास्ट चार्ज होगा। फाइनली बात करते हैं इसके लॉन्च डेट और प्राइस की, तो ये स्मार्टफोन 20 दिसंबर को ऑफिशियली लॉन्च होगा। और दोस्तों इसकी ग्लोबल प्राइस पैंतीस हजार रुपये रखी गई थी और इंडिया में हो सकता है कि इसकी प्राइस लगभग सत्ताईस हजार से लेकर तीस हजार के आसपास रहेगी। और वैसे आपकी क्या राय है ये स्मार्टफोन को लेकर कमेंट बताइएगा जरूर, और ये भी बताइएगा कि आप लोग इस स्मार्टफोन के लिए एक्साइटेड हो। इसके अलावा अगर आपका और कोई क्वेश्चन है तो आप पूछ सकते हो। बस इतना ही था इस वाली वीडियो के लिए। आई होप वीडियो पसंद आई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वाली वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।